हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल har din technical पर। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे।
चलिए दोस्तों, आज हम लोग जो एम्पलीफायर देखेंगे वो class a amplifier है और दरअसल हमें हर बार एनिमेशन के हेल्प से यहाँ एम्पलीफायर के सर्किट आपको दिखाता था हर बार। इस बार सिमेटिक डायग्राम लेके आया हूँ और देखते हैं कितने लोगों को समझ आता है या नहीं आता है। तो आप उस पर कमेंट अवश्य करें, क्योंकि मैंने अभी चैनल पे कमेंट्स ऑफ कर रखे हैं सारे वीडियोस के। अब उसका रीज़न ये है कि बहुत ज़्यादा ज्ञानी लोग अब यूट्यूब पे आने लगे हैं और जिन्हें शायद एम्पलीफायर की समझ भी नहीं है और जो सिर्फ वीडियोस देखते हैं वो भी मुंह उठा के उल्टा सीधा, यानी कि बस लिखना है कुछ भी, कोई काम कर रहा है तो तो उनके वजह से मैंने कमेंट्स ऑफ कर दिए हैं। और व्हाट्सएप नंबर जिसको चाहिए होगा तो वो अवेलेबल रहेगा, तो जिसको ज़रूरत होगा वही बात करेगा, बाकी के ऐसे मुंह उठा के लिखने वालों के मुंह लगना कोई सही नहीं है। और कब तक मैं इनसे बहस करूंगा या कुछ भी बताऊंगा। तो इसमें आपको सिर्फ ये बताना है कि इसमें मैं जो सर्किट एक्सप्लेन करूंगा वो अच्छा रहेगा या फिर जो एनिमेशन के थ्रू मैं बताता हूँ वो सही रहेगा। दरअसल क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं ऑनलाइन कोर्स के लिए, जिसमें कि अभी मैं 30 से 35 मेंबर को रखता हूँ एक बैच में, जो मेरा एक बैच चल रहा है। दूसरा बैच स्टार्ट होगा 1 अक्टूबर से, जिसकी रजिस्ट्रेशंस अभी चल रहे हैं और जैसे 30-35 लोग हो जाएंगे तो उसके रजिस्ट्रेशन बंद हो जाएंगे, फिर अगले 3 महीने बाद ही आप कर पाएंगे अगला नंबर। ठीक है, तो चलिए वो अलग बात है, बाकी यहाँ हम देख लेते हैं एक बार, क्योंकि कमेंट्स सिर्फ इसी के ऑन रहेंगे, इसमें आपको बताना है अपनी अपनी राय, और अगर किसी को नहीं बताना है तो अपनी बात है, लेकिन अगर वीडियोस चाहते हैं आप चैनल पे तो अपनी अपनी राय अवश्य बताएं, कौन कहाँ से देख रहा है और कब से देख रहा है, और इस चैनल से आपने कुछ सीखा नहीं सीखा, या फिर आपको सिमेटिक चाहिए इस तरह के डायग्राम या एनिमेशन के जो मैं पिछले बार बनाता था वो सही रहेंगे आपके लिए। तो चलिए ये एक अलग मुद्दा है। तो यहाँ 18 वोल्ट 6 एम्पियर की एक सप्लाई हमें चाहिए होती है। देखिए यहाँ 18 वोल्ट है, बीसीसी सिंगल सप्लाई होती है और नीचे ये सारे ग्राउंड के ऑप्शन दिए हुए हैं यहाँ पे। ठीक है, तो इस तरह से ये यहाँ डायग्राम दिया हुआ है और जल्दी से समझ लेते हैं। 18 वोल्ट आता है तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगी हुई है, जैसे कि हम पहले बताते रहते थे। तो ये 39 के हाफ what में है और ग्राउंड की तरफ तो कुछ भी नहीं है। तो आगे देखते हैं, यहाँ पे देखिए 6 के 8 की एक 2 वोट की रेजिस्टेंस लगी रहेगी, उसकी सीरीज़ में एक 82 के की 2 वोट रेजिस्टेंस लगी रहेगी, यानी कि ये दोनों दो वोट की रेजिस्टेंस रहेंगी। उसके बाद से सीधा यहाँ पे एक हमारा जो जंक्शन पॉइंट बनेगा उसके नीचे ग्राउंड के साथ में एक रेजिस्टेंस लगी रहेगी हंड्रेड के, और ये हमारे transistor two S A nine nine two के बेस पे जुड़ी रहती है, ठीक है। तो ये इस तरह से यहाँ जुड़ी हुई है और इस पे जो इनपुट सिग्नल मिलेगा हमें वो zero point four seven microfarad के पचास वोल्ट के कैपेसिटर से मिलेगा, जिसका प्लस सिरा इधर रहेगा, माइनस उस तरफ रहेगा, ठीक है। तो यहाँ इस तरह से आपको माइनस यहाँ अंदर की तरफ रहेगा, प्लस हमारा बाहर की तरफ रहेगा, ग्राउंड यहाँ दे दिया है माइनस तेरह, ठीक है। तो ये हो गया। अब क्या होता है कि इसी रेजिस्टेंस के बाद में हमें फ़िल्टर करने के लिए सप्लाई को यहाँ पे एक हंड्रेड माइक्रोफैराड का पचास वोल्ट का कैपेसिटर लगा देना है, ठीक है। और उसके बाद से हमारा यहाँ जो सिग्नल आ जाएगा तो यहाँ इस ट्रांजिस्टर के साथ में एक are to लगी रहती है कि एट पॉइंट टू किलो ओम की, जो कि हाफ वॉट में है। और यहाँ इसके लिए क्या है देखिए अरेंजमेंट बनाया गया है इस तरह का कि इस पे जो सप्लाई हमारी आएगी पॉजिटिव वो यहाँ पे देखिए हंड्रेड आर हंड्रेड ओम की रेजिस्टेंस है टू what, वहाँ से होते हुए एक कैपेसिटर लगा रहेगा। और कैपेसिटर लगा होने के बाद में यहाँ से नीचे हमारी जो टू के सेवन की एक रेजिस्टेंस रहेगी वहाँ होते हुए उसके बाद से हमारा ये जो एमीटर रहेगा इसका वो जुड़ा रहेगा यहाँ पे, और कलेक्टर जो है हमारा वो ग्राउंड के साथ जुड़ा रहेगा, जो कि अभी बता दिया था एट पॉइंट टू के की एक रेजिस्टेंस रहेगी उससे। और यहाँ पे भी एक दो सौ बीस ओम की रेजिस्टेंस है हाफ what में, और नीचे फिर एक कैपेसिटर दिया हुआ है जो कि तीन सौ तीस माइक्रोफैराड पचास वोल्ट का है। तो इस तरह से ये यहाँ दिया हुआ है और यहीं से इसका ये हमारा एमीटर जुड़ा हुआ है। तो हमें अभी सिग्नल जो आउट मिलेगा वो यहाँ से मिलेगा और सीधे हमारे जो क्यू थ्री है टू एस सी छब्बीस बयासी उसके बेस पे पहुँच जाएगा। और यही सिग्नल अगर देखा जाए तो यहाँ से एम्पलीफाई होते हुए सीधे ऊपर भी चला जाएगा। तो यहाँ देखिए इसी के एमीटर से हमारा जो मेन ट्रांजिस्टर रहेगा बावन सौ वो चलेगा, और उसके कलेक्टर से जो हमारा ये अगला वाला बेस होगा उस पर वोल्टेज आ जाएगा। जबकि बेस और इस हमारी जो पॉजिटिव लाइन है उसके बीच में दो रेजिस्टेंस लगी रहेंगी, दो सौ सत्तर ओम तीन वोट और ये दस ओम की पाँच वोट में लगी रहेगी। तो इस तरह से यहाँ पे ये आपका सिग्नल हो जाता है, यहाँ से एम्पलीफाई होके हमें आउटपुट पे मिलेगा। और यहीं से एक फीडबैक देखिए लाइन इस तरह से दी हुई है कि यहाँ से होके और सीधे यहाँ पहुँच गई है। तो ये आर थ्री पे जुड़ी हुई है इस तरह से।
आपको ऊपर की साइड दिखेगी जुड़ी हुई। तो ये हमारा हो गया। अभी क्या है कि ये क्लास ए है, तो इसमें हमारी एक आउटपुट पे कैपेसिटर लगा होता है, क्योंकि जोबल नेटवर्क इसमें नहीं दिया हुआ है, तो यहाँ पे सिर्फ एक कैपेसिटर रहेगा जो कि सी टू सैंतालीस सौ माइक्रोफैराड पचास वोल्ट रहेगा। यहाँ मैक्सिमम जो भी कैपेसिटर यूज़ किए गए हैं पचास वोल्ट की यूज़ किए गए हैं। और फिर हमें स्पीकर आउट मिलेगा जो कि सिक्स ओम पे हमें टेन वोल्ट देगा, ठीक है। तो ये सिर्फ टेन वोल्ट का एम्पलीफायर है जिसमें खर्चा भी हमारा ज़्यादा आता है और वोल्टेज कम मिलते हैं, और हमारा जो पावर लॉस होता है वो भी ज़्यादा होता है, क्योंकि सप्लाई यहाँ अठारह वोल्ट सिक्स एम्पियर है तो हमें वोल्ट सिर्फ टेन मिल रहा है। यही अगर क्लास ए बी का एम्पलीफायर होता तो लगभग हमें इससे ज़्यादा वोल्ट का आउटपुट मिल जाता सिक्स एम्पियर और अठारह वोल्ट पे। तो देखिए यहाँ रेजिस्टेंस लगा के एक एलईडी भी लगाई गई है जो कि टेन के की एक रेजिस्टेंस है हाफ वोल्ट की, और टेन के से हंड्रेड के दिखाया गया है, यहाँ पे लगा सकते हैं। तो यहाँ एलईडी लगी हुई है इस तरह से ये। तो ये सर्किट डायग्राम आपको समझ आया कि नहीं आप ज़रूर बताएं, क्योंकि इसमें हमने बता दिया है कि दोनों ही आउटपुट ट्रांजिस्टर आपके टू एस सी बावन सौ लगे हुए हैं, और ये क्लास ए का टेन वोल्ट का एम्पलीफायर है, जैसा कि हमने यहाँ लिख दिया है टेन वोल्ट। तो ये आपको कैसा लगा? अगर एनिमेशन में चाहिए तो एनिमेशन में से कन्वर्ट किया जाए या नहीं, तो ये आप लोग ज़रूर बताएं, और उम्मीद है ये आपको पसंद आया होगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक्स फॉर वॉचिंग।